जम्यत उलेमा हिंद की तरफ से देश के सभी मुस्लिम समुदाय के लोगों के लिए एक एलान किया गया है जिसमें कहा गया है कि 9 अप्रेल को यानी इस जम्यरात को शबे बरात है हाल ही में कोरोना वाइरस की वज़ा से देश में लगाएगे लोगडाउन के मद्दे नजर कुछ हिदायतों पर अमल करना बेहत जरूरी है जम्यत उलेमा हिंद की तरफ से मुस्लिमों को क्या हिदायत दी गई है यह आपको बताते हैं नंबर एक शबे बरात में कबरस्तान में जाने से बचें नंबर दो मस्जिदों में तिलावत सुन्नत विन नफिल अदा करने के लिए ना जाएं नंबर तीन नोजवानों और बच्चों से गुजारिश है कि गलियों में चौक में चौराहों में जुन्ड बना कर ना बैठें नंबर चार तौबा अस्तक्फार नफिल रोजे और खसूसी दुआओं का इतमाम करें नंबर पांच कोरोना वाइरस की वज़ा से किये गए लॉकडाउन का धारस सरकार के आदेशों का अमल करना बहत जरूरी है हमारे चानल को सब्सक्राइब करें और हाँ बैल आइकन दबाना बिल्कुल न भूले